तो हेलो गाईज कैसी हो भाई लोग आज की वीडियो पेटियम से रिलेटिड है तो अन्स तक देखना ना बुले इसमें जबरदर ट्रिक पताईए मैंने तो वीडियो को जलिश लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए तो मैं लेके चलता हूं आपको पेटियम में औ और यहां पर आप देख सकते हैं कि मुझे अभी पांस रुपे का कैस बेक मिला है और ऐसे करके पांस रुपे करके कुल पांस बार ट्रांजेक्शन करूंगा मैं और पचीस रुपे का कैस बेक हो मैं पेटियम से लेके आपको दिखाऊंगा तो वीडियो को आन तक जरूर देखना तो आप ज्यादा देर नहीं करते हैं फटाफट वीडियो को करते हैं स्टार्ट सबसे पहले आपको कैस बेक हैंड ओफर का ऑप्सन डूनना है उसमें जाने के बात आपको मैं थोड़े से अर्निंग दिखा देता हूं अपने कैस बेक जो मैंने अर्निकी है अभी म दिखा है उसमें आपको जाना है यहां से आपको निचे उसम दिखाई दे रहा है अक्तिव पर उसको आपको फेन आउप क्लिक कर देना है और यहां से आपको आप क्यूर कोड़ सेलेक्ट कर लेना है करने के बाद आपको यूप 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 जाोगे तो आपको 2 इंस को गएंग सक्रेश कार्ट कुछ नहीं में और दूसरे बालाः इसक्रेश कार्ड मैं को तो प्तूर्पे है यह मिल गया है मुझी हो तो गोई वीडियो को लाइक करती Studentlencel को आपको दिखाए दे रहे हैं सिंप्ली इसके फिर से क्लिक करना है आप टोटल पांस बार हो केस्ट पांस पांस रुपए का आपको मिलेगा तो कुल टोटल 25 रुपए का आपको कैस्ट रेक मिलेगा अब निचे आप देख सकते हैं के अपर में दो स्क्रेच कार्ड मुझे मिल स्क्राइब तो मैं जल्दी से इनको स्क्रेच कर लेता हूँ करने के बाद आप देखेंगे के दूसरे के स्क्राड में मुझे फिर से फ़ांस रुपए का कैस्ट बेक मिला है तो गाइस इस तरह से आप टोटल पांस बांस रुपए के लिए पांस ट्रांजेक्शन करोगे तो गुलाब को 25 रुपे का कैस्ट बेट मिलेगा तो गाइस कैसी लगी आज की वीडियो कमेंट करके जरूर बताएं इतनी अवाद